Hello friends, welcome to our channel. तो फ्रेंड्स, आप जल्दी से जुड़ जाइए HINDI CHALLENGE में। आपको 25 क्वेश्चन दिए जाएंगे और ओनली 10 सेकंड का टाइम दिया जाएगा आपको। अगर आपको सही आंसर पता है तो आप नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करिएगा और आपको ये भी बताना है कि आपके कितने करेक्ट आंसर हुए हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और जो भी आपके फ्रेंड्स कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो उनको भी आप इसमें इस चैलेंज में जोड़ सकते हैं। तो अभी आप वीडियो को शेयर कर दीजिए। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन अभी आपके स्क्रीन पर है, बताइए फ्रेंड्स क्वेश्चन क्या है। अभी आप देख सकते हैं कि मध्यकालीन अरबी तथा फारसी साहित्य में भारत की भाषाओं के लिए किस शब्द का प्रयोग मिलता है। बताइए फ्रेंड्स, रेख्ता, दुहा, जमाने ए हिंद या फिर HINDI. बताइए मध्यकालीन अरबी तथा फारसी साहित्य में भारत की भाषाओं के लिए किस शब्द का प्रयोग मिलता है। बताइए कौन सा इसमें से करेक्ट आंसर होगा। ओनली आपके पास 10 सेकेंड टाइम है, बताइए फ्रेंड्स। तो देखिए जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जमाने ए हिंद। ठीक है, भाषा का शब्द का प्रयोग मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2 बताइए फ्रेंड्स, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। खालिकबारी किसकी रचना है? बताइए, खालिक खलक, रहीम, अमीर खुसरो या फिर अकबर। बताइए कौन सा करेक्ट आंसर होगा। आपको ओनली 10 सेकेंड का टाइम दिया गया है फ्रेंड्स, आपको बताना है कौन सा करेक्ट आंसर हो, अ, हो जाएगा। खलिकबारी के बारे में अगर हम अ, आपको बताएं तो देखो ये आपकी अ, फारसी HINDI कोश की रचना की है। ठीक है, और इसमें लगभग जो है हिंदवी शब्द 30 बार आया है और वहीं अगर हम HINDI शब्द की बात करें तो 5 बार जो है खलिकबारी में आया हुआ है। और इसकी रचना किसने की है? तो इसकी जो रचना की है वो की है अमीर खुसरो ने, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है बिल्कुल करेक्ट होगा। अमीर खुसरो ने जो है गयासुद्दीन तुगलक के बेटे को HINDI या फिर हिंदू की शिक्षा देने के लिए खलिकबारी नामक फारसी HINDI कोश की रचना की थी। ठीक है, तो ये भी आपको पता होनी चाहिए, जिसमें 30 बार हिंदवी शब्द और 5 बार HINDI शब्द आया था। ठीक है, नेक्स्ट अभी आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन है, बताइए फ्रेंड्स क्वेश्चन क्या है। आप यहाँ देख सकते हैं, खड़ी बोली HINDI में सर्वप्रथम रचना करने वाले कवि का नाम क्या है? बताइए, जायसी, अमीर खुसरो, विद्यापति या फिर भारतेंदु। बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा।
जल्दी से बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। खड़ी बोली हिंदी ने आ, हिंदी में सर्वप्रथम रचना करने वाले कवि का नाम क्या है? अभी हमने कुछ क्षण पहले ही डिस्कस किया था खलिकबारी से रिलेटेड, तो आप सिंपली कह सकते हो कि अमीर खुसरो जो है खड़ी बोली हिंदी के सर्वप्रथम रचना करने वाले कवि का नाम है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन अभी आपके स्क्रीन पर बताइए फ्रेंड्स, हिंदी का जो उद्भव का सही क्रम क्या है? बताइए हिंदी उद्भव का सही क्रम क्या है? पहले पाली, प्राकृत, अपभ्रंश या फिर अवहट्ठ, या फिर पाली प्राकृतिक अपभ्रंश, या फिर पाली, या फिर पाली प्राकृत अपभ्रंश, या फिर इनमें से कोई नहीं। बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। हिंदी के उद्भव का सही क्रम क्या है? तो आप सिंपली कह सकते हो पाली के बाद प्राकृत, प्राकृत के बाद अपभ्रंश, अपभ्रंश से ही हिंदी का उद्भव हुआ, उसके बाद से अवहट्ठ, यानी कि ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट अभी आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन है, बताइए फ्रेंड्स, अपभ्रंश को पुरानी हिंदी किसने कहा है? बताइए फ्रेंड्स, ग्रियर्सन ने, श्याम सुंदर दास ने, चंद्र चंद्र शर्मा गिलहरी ने, या फिर भारतेंदु ने? बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अपभ्रंश को पुरानी हिंदी किसने कहा है? बताइए फ्रेंड्स। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अपभ्रंश को पुरानी हिंदी चंद्र शर्मा गैलरी ने कहा है। नेक्स्ट अभी आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बताइए जल्दी से। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। क्वेश्चन नंबर सिक्स, साहित्यिक अपभ्रंश को पुराने हिंदी किसने कहा है? बताइए। वो तो अपभ्रंश को पुरानी हिंदी यहाँ बोला गया है, साहित्यिक अपभ्रंश को पुरानी हिंदी किसने कहा है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी, या फिर इनमें से कोई नहीं। बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो देखो फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, साहित्यिक अपभ्रंश को पुरानी हिंदी आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है। नेक्स्ट अभी आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन है, बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर हुआ। क्वेश्चन नंबर सेवन, शौरसेनी अपभ्रंश में किस उपभाषा का विकास हुआ है? हमने इसे बहुत ही अच्छे से डिटेल्स में डिस्कस भी किया था, बताइए। शौरसेनी अपभ्रंश में किस उपभाषा का विकास हुआ है? बिहारी, राजस्थानी, बंगला या फिर पंजाबी? बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि शौरसेनी अपभ्रंश में राजस्थानी उपभाषा का विकास हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट, बताइए फ्रेंड्स क्वेश्चन क्या है अभी।
अपभ्रंश और पुराने हिंदी के मध्य के समय को क्या कहा जाता है? बताइए फ्रेंड्स। जो अपभ्रंश और पुराने हिंदी के जो बीच का समय है, मध्य का समय है, उसे क्या कहा जाता है? उत्कर्ष काल, अवसान अवसान काल या फिर संक्रांति काल या फिर प्रकृति काल? बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा इसमें। तो बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो देखिए अपभ्रंश और पुराने हिंदी के मध्य के समय को हम संक्रांति काल कहते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट बताइए फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर नाइन, चंद्रमा चंद्रमा शर्मा गुलेरी, चंद्र चंद्रा शर्मा गुलेरी ने किसको पुराने हिंदी का प्रथम कवि माना है? बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। स्वयंभू, राजा मंच, पुंशदंत या फिर इनमें से कोई नहीं? कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा बताइए फ्रेंड्स। तो देखिए जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, राजा मंच, जो है कि चंद्रा शर्मा गुलेरी ने आ, राजा मंच को पुरानी हिंदी का प्रथम कवि माना है। नेक्स्ट अभी आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, अपभ्रंश को प्राकृताभास किसने कहा है? बताइए। चंद्र शर्मा गुलेरी या फिर राहुल संस्कृत्यान या फिर रामचंद्र शुक्ल या फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी। बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा, किसने कहा है अपभ्रंश को प्राकृताभास किसने कहा है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, आपको पता होनी चाहिए। तो देखो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number C, Ramchandra Shukla ने जो है अपभ्रंश को प्राकृताभास कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर इलेवन बताइए फ्रेंड्स, पंजाबी का विकास किस अपभ्रंश के किस रूप में हुआ है? बताइए। महाराष्ट्र, राजस्थानी, पैचासी या फिर मागधी? पंजाबी के बारे में बोला गया है। बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो देखो फ्रेंड्स जो पंजाबी है, ठीक है, उसका जो विकास जो किस अपभ्रंश से हुआ है तो वो हुआ है पैचासी, यानी कि ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व बताइए कौन सा करेक्ट आंसर होगा। बिहारी, बिहारी, बंगला, उड़िया और असमिया भाषाओं का उद्भव किस अपभ्रंश से हुआ है? बताइए। महाराष्ट्र, राजस्थानी, पैचासी या फिर मागधी। आप इसमें सिंपली आंसर कर सकते हो फ्रेंड्स। बिहारी जो कि मगध, ठीक है, और मगध में बिहारी जो है बिहारी यानी कि यानी कि बिहारी बोला जाता है। तो देखो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number D Magadhi. Magadhi में बिहारी, बंगला, उड़िया और असमिया भाषाओं का उद्भव हुआ है, इस मागधी अपभ्रंश से हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टीन बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर होगा। अर्धमागधी अपभ्रंश में किसका विकास हुआ है? पश्चिमी हिंदी, मराठी, गुजराती या फिर पूर्वी हिंदी? बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा।
बताइए फ्रेंड्स। तो देखो अर्धमागधी अपभ्रंश में आ, किसका विकास हुआ है? तो पूर्वी हिंदी का विकास हुआ है, यानी कि ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट अभी आपकी स्क्रीन पर क्वेश्चन है, बताइए फ्रेंड्स, सिंधी भाषा का उद्भव हुआ है कहाँ से हुआ है? पैशाची अपभ्रंश से, मागधी अपभ्रंश से, शौरसेनी अपभ्रंश से या फिर इनमें से कोई नहीं? बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका, तो फ्रेंड्स देखो अभी आपको ऑप्शन में नहीं दिख रहा है क्योंकि देखो सिंधी भाषा का जो उद्भव हुआ है वो हुआ है ब्राचड़ अपभ्रंश से, ठीक है, ब्राचड़ अपभ्रंश से, यानी कि इससे इस क्वेश्चन को आप स्किप कर सकते हैं। नेक्स्ट बताइए फ्रेंड्स, फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कब हुई? 1802, 1800, 1810 या फिर 1801? कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा? बताइए फ्रेंड्स। बताइए फ्रेंड्स फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कब हुई? तो देखिए जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि 1800 ईस्वी में, ठीक है। अगर यही पूछ दे कि फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कहाँ हुई थी तो फ्रेंड्स कलकत्ता में हुई थी, ठीक है। तो आपको इतनी इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 16, अभी हमने ये डिस्कस कर लिया है कि फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कहाँ हुई थी, तो कोलकाता में हुई थी। नेक्स्ट बताइए फ्रेंड्स, महावीर प्रसाद द्विवेदी को किस वर्ष सरस्वती पत्रिका के संपादक के रूप में नियुक्त किया गया? बताइए, 1906, 1900 या फिर 1903 या फिर 1909? बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा, जल्दी से बताइए फ्रेंड्स। तो देखिए जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 1903 में जो है महावीर प्रसाद द्विवेदी जी को आ, इस वर्ष जो है सरस्वती पत्रिका के संपादक के रूप में नियुक्त किया गया था। नेक्स्ट अभी स्क्रीन पर आपकी क्वेश्चन है, बताइए, पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है, कौन सी नहीं है? कौरवी, हरियाणवी या फिर अवधी या फिर बुंदेली? बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है तो आप सिंपली कह सकते हो कि अवधी जो है पश्चिमी हिंदी की बोली नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट बताइए फ्रेंड्स, पश्चिमी हिंदी की बोलियों की संख्या है कितनी है? 2, 3, 4 या फिर 5? कितनी है पश्चिमी हिंदी की कितनी बोलियां हैं बताइए।
तो देखिए फ्रेंड्स, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि पाँच, ठीक है। पश्चिमी हिंदी की कितनी बोलियां हैं? तो पाँच है। नेक्स्ट बताइए फ्रेंड्स, संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि राजभाषा हिंदी को लिपि देवनागरी होगी? बताइए किस आ, जो है संविधान की किस आर्टिकल में कहा गया है कि संघ की जो राजभाषा हिंदी है वो लिपि देवनागरी होगी? बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए, आर्टिकल 343 में जो है आ, हिंदी जो राजभाषा को देव आ, लिपि आ, नागरी में आ, होगी, ये कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21 बताइए फ्रेंड्स, वैज्ञानिक तथा तकनीकी शब्दावली आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई? बताइए 1961, 1960, 1965 या फिर 1963, कौन सा करेक्ट आंसर होगा? बताइए जल्दी से बताइए फ्रेंड्स, कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो देखिए जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, 1961 में वैज्ञानिक तथा तकनीकी शब्दावली आयोग की स्थापना हुई थी इसी वर्ष, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 22 बताइए, भोजपुरी, मगही और मैथिली बोलियों जो बोलियां किससे संबंधित है? बताइए, पश्चिमी हिंदी, पूर्वी हिंदी, बिहारी हिंदी या फिर राजस्थानी हिंदी। भोजपुरी, मगही और मैथिली, मैथिली बोलियां आप सिंपली बता सकते हो फ्रेंड्स, बहुत ही इजी है ये आपके लिए। तो आप सिंपली कह सकते हो कि इसका करेक्ट ऑप्शन जो है सी हो जाएगा, बिहारी हिंदी, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन, गोस्वामी तुलसीदास कवितावली किस भाषा की रचना है? बताइए फ्रेंड्स, जो तुलसीदास जी की कविता कवितावली है वो किस भाषा की रचना है? अवधी में है, ब्रज भाषा में है या फिर मैथिली में है या फिर बुंदेली में है? बताइए फ्रेंड्स कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो देखो जो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ब्रज भाषा में जो है कवितावली है, ठीक है। नेक्स्ट, दोहा मूलतः किस भाषा का छंद है? बताइए, प्राकृत, अपभ्रंश, हिंदी या फिर संस्कृत, कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा? तो देखिए फ्रेंड्स, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि अपभ्रंश। दोहा मूलतः अपभ्रंश भाषा का छंद है, ठीक है। Next and last question friends बताइए, द्रविड़ परिवार की भाषा है क्या है? कन्नड़, उड़िया, भोजपुरी या फिर बंगला? बताइए कौन सा करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स, जल्दी से बताइए, आपको 10 सेकंड का टाइम दिया गया है। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फ्रेंड्स वीडियो को लाइक कर दीजिए।
और आप डेली इसी टाइम नौ बजकर पंद्रह मिनट पर जुड़ सकते हैं gk चैलेंज में। तो द्रविड़ परिवार की भाषा है तो कौन सी है फ्रेंड्स? तो वो है कन्नड़, यानी कि ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट होगा। तो ये थे 25 क्वेश्चन जो कि आपके हिंदी से रिलेटेड, जो कि स्टार्टिंग हिंदी मोस्ट इम्पोर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। और भी क्वेश्चंस आपको ऐसे ही देखने को मिलेंगे हिंदी से रिलेटेड। तो आज के लिए इतने ही, मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें। Take care, thanks for watching.